चलिएगा भैया थोड़ा सा देखते हुए इसको, हाँ हाँ रुके हुए हैं, थोड़ा सा हम बात करेंगे, आप नोट डाउन करते जाइए और थोड़ा उधर भी हम बात करेंगे। हमने इससे पहले पैरेलल प्लेट कैपेसिटर और सीरीज मतलब पैरेलल कॉम्बिनेशन ऑफ कैपेसिटर की बात करते हैं। कॉम्बिनेशन ऑफ कैपेसिटर के बारे में पढ़े हुए थे, जिसमें पैरेलल प्लेट होता है और क्या, सॉरी पैरेलल बोल रहा हूँ, पैरेलल कैपेसिटर कॉम्बिनेशन में और सीरीज कैपेसिटर के बारे में हमने देखे थे और दोनों का न्यूमेरिकल्स किए थे। आज हम बात कर रहे हैं भैया कि किसी भी प्लेट में, मतलब कोई भी कैपेसिटर में कितना एनर्जी स्टोर होता है। एनर्जी का मतलब है भैया कितना, क्या चीज, पोटेंशियल एनर्जी स्टोर होता है, वो हमें निकालना है, ठीक है। चाहे वो कैपेसिटर के बीच में डाइलेक्ट्रिक मीडियम कुछ भी रहे, एयर रहे, माइका रहे या कुछ भी रहे, ग्लास रहे, तो उस कैपेसिटर के ऊपर कितना एनर्जी स्टोर होगा वो चीज आज हम देखेंगे। इसलिए हेडिंग है भैया energy store in a capacitor, है ना। लास्ट टॉपिक पे आप आ चुके हैं, एक दो टॉपिक और है, इसके बाद हम कंप्लीट करेंगे। मॉर्निंग वाले बैच में भैया आपको पता नहीं होगा शायद चैप्टर नंबर थर्ड स्टार्ट हो चुका है, आप लोग ही बहुत पीछे हैं। चलिए हो गया होगा, थोड़ा सा थोड़ा बात कर लेते इसके बीच में। कंप्लीट हम्म हो गया ना, देख लीजिए भाई साहब। यहां पर आपको जो दिख रहा है देख लो भैया, ध्यान से देखेंगे। थोड़ा सा हम सेटलमेंट अरेंजमेंट कर दिए इसको।
देखो सुनिएगा, इधर देख लो, किसी भी कैपेसिटर में कितना एनर्जी स्टोर होगा उसके लिए आपको सबसे पहला कंडीशन है एनर्जी से बात करेंगे, एनर्जी से रिलेटेड हमें बात करना है। तो कंफर्म है कि भैया उस के ऊपर वर्क कितना हो रहा है, क्योंकि वर्क ही टोटल किसमें कन्वर्ट होता है, एनर्जी में कन्वर्ट होता है, है ना। तो हम अगर इस प्लेट का इस कैपेसिटर पे होने वाला वर्क, और ये वर्क कौन करेगा, तो इसके ऊपर जो हमने अप्लाई किए कुछ एक्सटर्नल सोर्स, क्या अप्लाई किए भैया, कुछ एक्सटर्नल सोर्स अप्लाई किए हैं, वो हमें बताएगा कि हम कितना इस पे वर्क कर रहे हैं। ध्यान से समझना है ना। एक्सटर्नल सोर्स जो हमने बैटरी यूज किए हैं वो हमें बताएगा कि हमने उसके ऊपर कितना वर्क करेंगे, और वही वर्क क्या हो जाएगा, किसमें कन्वर्ट होगा, पोटेंशियल में। सिंपल सी बात है। तो आपको सबसे पहला कंडीशन ये बताया जा रहा है। अब डायग्राम देखो, डायग्राम बहुत आसान है, हम आपको फिर से डायग्राम दिखा रहे हैं, ध्यान से समझिएगा। अब यहां पर बोला क्या गया है, सपोज मान लो, देखो भैया डायग्राम एक बार थोड़ा ध्यान से देखेंगे, डायग्राम ही बहुत मेन है भैया। यहां पर आपको दो पैरेलल, मतलब एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर लिया गया है, मतलब दो प्लेट है, आप ऐसा समझेंगे, दोनों इनिशियली अनचार्ज्ड है, मतलब इन दोनों के ऊपर किसी भी टाइप्स का कोई चार्ज नहीं है। तो क्या करना पड़ेगा हमें भैया, सोर्स अप्लाई करके इस कैपेसिटर को तो चार्ज करना पड़ेगा, है ना। सपोज मान लो हमने इसको बैटरी मतलब सोर्स से इसको कनेक्ट कर दिया, ठीक है, इसको हमने क्या किया, सोर्स से कनेक्ट कर दिया, ये पॉजिटिव टर्मिनल है और ये निगेटिव टर्मिनल है, है ना। पहले क्या था, अनचार्ज था, जैसे ही हम सोर्स के साथ कनेक्ट करेंगे तो जो प्लेट है भैया इस पे कौन सा चार्ज आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज आएगा, और इस प्लेट पे पॉजिटिव चार्ज आने के वजह से इस पे कौन सा चार्ज इंड्यूस होगा भैया, निगेटिव चार्ज इंड्यूस होगा, ठीक है। और जो भी चार्ज है इन दोनों पैरेलल प्लेट के बीच में क्या होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट करेगा, हाँ या नहीं। ये ऑलरेडी इससे पहले भी बता दिया था मैंने, क्या जनरेट होगा यहाँ पर, इलेक्ट्रिक फील्ड। हाँ, इन दोनों पैरेलल प्लेट के बीच में कोई भी डाइलेक्ट्रिक मीडियम हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, एयर हो सकता है या वैक्यूम हो या ग्लास हो, पेपर हो, कुछ भी हो सकता है, तो हमें उससे अभी कोई मतलब नहीं है। किसी भी टाइप्स का कोई भी डाइलेक्ट्रिक मीडियम हो तो भी हम इस पे कितना पोटेंशियल एनर्जी या एनर्जी इतना स्टोर होगा वो हम फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। तो देखो, तो यहाँ पर ये आपका पॉजिटिव चार्ज हो गया और ये कौन सा होगा, निगेटिव चार्ज। मतलब एक प्लेट पे जैसे हमने पॉजिटिव चार्ज देने के कारण दूसरे प्लेट पर कौन सा चार्ज इंड्यूस हुआ है, निगेटिव चार्ज इंड्यूस हुआ है, ठीक है। तो इस सोर्स के द्वारा भैया आप चार्ज जब दे रहे थे तो यहाँ पर क्या हो रहा है, वर्क हो रहा है, और यही वर्क जो है कन्वर्ट होता है किसमें, पोटेंशियल। देख लीजिए, ध्यान से सुन लीजिएगा।
अभी मैंने आपको यही चीज बताया हूं। सबसे पहला कंडीशन, ऊपर वाले कंडीशन में क्या बोला गया है कि अगर मुझे कैपेसिटर में भैया एनर्जी स्टोर करना है, is the same as the work done to build up the charge on the plate by external source, जो आपका बैटरी है। मतलब बैटरी के द्वारा होने वाला, या आप ऐसा बोल सकते हैं बैटरी से जो निकलने वाला चार्ज के द्वारा जो वर्क होता है वही आपका किसमें कन्वर्ट होगा भैया, एनर्जी में, वही आपका सेम होगा। तो इसीलिए ये दो तीन लाइन लिखा हुआ है कि energy store in the capacitor, जो भी एनर्जी स्टोर होगा कैपेसिटर इज सेम होगा, मतलब इक्वल होगा, किसके बराबर होगा, तो वर्क डन का जो बिल्डअप होता है भैया चार्ज ऑन द प्लेट्स के ऊपर, किसके ऊपर, जो भी आपने सोर्स जो अप्लाई किया उसके वजह से इस प्लेट्स पे कौन सा चार्ज, पॉजिटिव चार्ज, और इसके वजह से कौन सा चार्ज, निगेटिव चार्ज, है ना। तो जो भी प्लेट्स के ऊपर चार्ज बिल्डअप हुआ है, है ना, उसके द्वारा जो वर्क निकलेगा वही वर्क किसमें कन्वर्ट होगा, एनर्जी में, और जितना वर्क आएगा सारे के सारे किसमें कन्वर्ट होगा, एनर्जी में, है ना। जो भी चार्ज यहां पर कन्वर्ट हुआ है भैया वो किसके वजह से, एक्सटर्नल सोर्स है ऑफ बैटरी जिसको आप बोलते हैं, है ना। अब देखो भैया सबसे पहला कंडीशन मैंने क्या बोला हूं कि दो प्लेट्स ले लेते कैपेसिटर का, जिसमें इनिशियली क्या है, अनचार्ज्ड है, किसी भी टाइप का कोई चार्ज नहीं है। Now the charge is the transfer to one plate is very small installment of dq and equal opposite charge, charge होगा induce on the other plate. इसका मतलब क्या है भाई, अब पहला वाला कंडीशन मैंने आपको बता दिया कि आपने जो दो पैरेलल प्लेट्स लिए हैं कैपेसिटर का वो अनचार्ज्ड है, तो पहले वाले प्लेट्स पे हमें क्या करना पड़ेगा भैया, छोटा छोटा चार्ज उसके ऊपर डालना पड़ेगा। कैसे डालेंगे, तो सोर्स के द्वारा, है ना। जैसे हम पहले वाले चार्ज के ऊपर कोई छोटा छोटा चार्ज डालेंगे इंस्टॉलमेंट में, तो उसी के अकॉर्डिंग दूसरे प्लेट्स पे भी कौन सा चार्ज इंड्यूस हो जाएगा, है ना। अगर आप इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज डाल ले तो दूसरे प्लेट्स पे कौन सा चार्ज इंड्यूस होगा, निगेटिव चार्ज इंड्यूस होगा, ठीक है। तो ये कंडीशन आपको बोला हुआ था। अब ध्यान से देखिएगा, एट एनी इंटरमीडिएट स्टेज, मैंने पहले ही बोल दिया हूं इस पे किसी भी टाइप्स का इंटरमीडिएट कुछ भी हो सकता था, है ना। तो at any intermediate stage suppose charge on the one plate is कितना है भैया, क्यू है, और दूसरे प्लेट्स पे कितना चार्ज है, माइनस क्यू है। तो इन दोनों प्लेट्स के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा, तो भैया इस कैपेसिटर का अगर कैपेसिटेंस की वैल्यू सी है और कैपेसिटेंस का फॉर्मूला होता है सी बराबर में कितना भैया, तो चार्ज अपॉन में वी, तो पोटेंशियल we ही तो पोटेंशियल डिफरेंस है, तो वी बराबर क्या होगा, क्यू बाई सी हो जाएगा, है ना। तो देखिए इन दोनों प्लेट्स का जो पोटेंशियल डिफरेंस कितना आएगा, क्यू बाई सी आएगा, ठीक है। यहां तक में कोई दिक्कत बोल भैया। चलिए अब देखो, अब भाई थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं अलग केसेस के बारे में। आपको एक चीज पता होगा भाई, पोटेंशियल डिफरेंस का एक और फॉर्मूला होता है, V बराबर में वर्क अपॉन में चार्ज होता है।
क्या होता है? वर्क अपॉन में चार्ज होता है। तो अगर मैं वर्क की बात कर रहा हूं, कितना वर्क हो रहा है, तो पोटेंशियल डिफरेंस इनटू में क्या हो जाएगा, चार्ज होगा। बोल भाई, है ना। ये तो आपने पहले भी पढ़े हुए, फर्स्ट चैप्टर में भी पढ़े, इसमें भी पढ़े कि पोटेंशियल डिफरेंस जो होता है वर्क पर यूनिट क्या होता है, चार्ज होता है। तो अगर मैं यहां से वर्क निकाल रहा हूं तो इसका मतलब क्या होगा, वी डी क्यू होगा। अब देखो, अब मैंने आपको पहले ही बोला था कि जो चार्ज जो आ रहा है वो कम कम चार्ज आ रहा है, स्मॉल चार्ज आ रहा है, इंस्टॉलमेंट में आ रहा है, है ना। कितना चार्ज आ रहा है, डी क्यू चार्ज आ रहा है। तो भैया जितना कम से कम चार्ज आएगा उसी के अकॉर्डिंग कम से कम वर्क होगा, है ना। तो अगर मान लेते हैं कि चार्ज हमारा डी क्यू है तो वर्क भी कितना होगा भैया, डी डब्ल्यू होगा। पोटेंशियल तो सेम ही रहेगा उसके लिए, उसमें तो चेंजेस तो नहीं आएगा ना भाई, है ना। तो देखिए ध्यान से, यहां पर वही चीज मैंने लिखा हूं कि small amount of work done in the given an additional charge dQ to be capacitor is, देखिए भैया dW मतलब छोटे से चार्ज के लिए वर्क भी कितना निकलेगा, छोटा सा निकलेगा, और पोटेंशियल के जगह पे हमने डायरेक्ट Q बाई क्या लिख दिया, C लिख दिया, और इनटू में क्या हो जाएगा, dQ हो जाएगा। ठीक है, समझ में आया? अब लेकिन हमें तो ओवरऑल पूरा इस कैपेसिटर या पैरेलल प्लेट्स कैपेसिटर के ऊपर होने वाला टोटल वर्क चाहिए ना, क्या चाहिए भैया, टोटल वर्क। तो भाई ये तो बहुत छोटा सा इंस्टॉलमेंट है, तो इसी तरीके से आप बहुत छोटे से छोटे चार्ज के लिए आप वर्क निकाल के सबको क्या कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। तो इससे बेटर है हम इसको क्या कर देंगे, इंटीग्रेट कर देंगे। क्या कर देंगे, इंटीग्रेट। तो ध्यान से समझिएगा भैया, हमने यहां पर क्या किए, आपका जो वर्क जो आया है डी डब्ल्यू बराबर में कितना है, क्यू बाई सी इंटू में कितना है भैया, डी क्यू है, यही है ना, है ना। अब ध्यान से इसको हमें क्या करना है, इंटीग्रेट करना है, क्योंकि हमें ओवरऑल कंडीशन, ओवरऑल के लिए फाइंड आउट करना है। किसके लिए फाइंड आउट करना है भैया, ओवरऑल के लिए। सबसे पहला कंडीशन एक चीज याद रखिएगा, यहां पर कैपेसिटेंस की वैल्यू वेरी नहीं कर रहा है, क्या है, कांस्टेंट है। कैपेसिटेंस क्या है भैया, कांस्टेंट है। तो क्या मैं इसको बाहर निकाल सकता हूं, integration of D W one upon C हो जाएगा, क्या होगा, क्यू डी क्यू, है ना। भैया एक चीज बताना, जब चार्ज आपका जीरो होगा तो वर्क क्या होगा, कंफर्म है। ये जब चार्ज हमारा कुछ नहीं है तो वर्क कितना होगा, जीरो। अच्छा, जब चार्ज जो है बहुत छोटे छोटे से चार्ज को हमने ऐड किए तो ये बड़ा सा चार्ज बने, कितना, क्यू, तो वर्क भी हमारा डब्ल्यू होगा, होगा ना। चलिए इस डेरिवेटिव से इंटीग्रेशन करेंगे तो यहां पर कितना आएगा, डब्ल्यू आएगा भैया, वन बाई सी आएगा। अब देखो integration of x d x जो होता है भाई क्या होता है, एक्स स्क्वायर बाई टू होता है।
Integration of x dx क्या होता है, एक्स स्क्वायर बाई टू होता है। तो यहां पर integration of q d q है, तो क्या मैं इसको क्यू का स्क्वायर अपॉन में टू लिख सकता हूं? कहां से कहां तक, जीरो से कैपिटल क्यू तक। कहां से भैया, जीरो से कैपिटल क्यू तक। अब देखिए ध्यान से, वर्क जो हो जाएगा वन अपॉन में टू सी, कांस्टेंट है ये, है ना, क्या मिलेगा यहाँ पर, क्यू का स्क्वायर है, कहां से कहां तक, जीरो से कैपिटल क्यू तक। तो देखिए वर्क अपॉन में वन अपॉन में two C, upper limit capital Q का स्क्वायर और जीरो का स्क्वायर तो जीरो ही होगा, है ना। तो टोटल वर्क जो आएगा वो क्यू स्क्वायर अपॉन में कितना होगा, टू सी आएगा। कितना वर्क आएगा, क्यू अपॉन में, सॉरी क्यू स्क्वायर अपॉन में टू सी आएगा। अब यही वर्क, जो वर्क आपने जो निकाले हैं, पहले ही स्टेटमेंट में मैंने आपको बता दिया था कि जितना एनर्जी स्टोर होगा वो वर्क डन के बराबर होगा। तो वर्क कितना है, क्यू स्क्वायर अपॉन में टू सी, इसका मतलब यही वर्क पूरा का पूरा किस में कन्वर्ट होगा, पोटेंशियल में कन्वर्ट होगा। तो सिंपल सी बात है भैया, this work is store in the form of किस में, पोटेंशियल एनर्जी में। और पोटेंशियल एनर्जी को हम किससे डिनोटेट करते हैं भैया, यू से। पोटेंशियल एनर्जी को हम किससे डिनोटेट करते हैं, यू से। इसका मतलब पोटेंशियल एनर्जी यू बराबर कितना हो जाएगा, वर्क हो जाएगा, बराबर में कितना भैया, क्यू स्क्वायर अपॉन में टू सी हो जाएगा। तो या तो ये फॉर्मूला हो जाएगा, अन्यथा, अन्यथा भैया या तथा, क्या बोलते हैं, तथास्तु। देखिए क्या होता है फॉर्मूला, एक चीज और, अगर आपको यहां पर थोड़ा सा तिक्रम अपनाना है तो अपनाइए भैया। देखिए कैपेसिटेंस, टोटल कैपेसिटेंस, अगर चार्ज पूरा का पूरा क्यू है तो कैपेसिटेंस सी, तो पोटेंशियल कितना हो जाएगा, वी होगा। तो क्या मैं यहां पर क्यू बराबर में सीवी भी लिख सकता हूं ना, चार्ज बराबर में क्या होगा, सीवी। भैया देखिए ध्यान से, तो क्या मैं यहां पर पोटेंशियल, देखो एक तो पोटेंशियल आपको कितना आ जाएगा, क्यू स्क्वायर अपॉन में कितना है, टू सी है, यही है ना भाई। अगर क्यू के जगह पे हम सी का स्क्वायर we का स्क्वायर अपॉन में कितना टू सी रख सकते हैं, तो देखिए एक सी से सी कट जाएगा तो कितना आएगा, एक बट्टा दो सी वी का स्क्वायर होगा ही नहीं होगा। अरे हाँ ही नहीं, कुछ गलत लिख उस टाइम पे शायद गलत लिखा था, हाँ सही तो है, सी वी का स्क्वायर सही है ना। अच्छा अब देखो भाई एक चीज बताना, क्या मैं इसी को ऐसा लिख सकता हूं, इधर देख इधर, क्या मैं इसी को वन अपॉन में टू है सी वी है और इंटू में क्या लिख सकता हूं, वी लिख सकता हूं, बोल भाई। तो देखिए क्या इसका मतलब वन अपॉन में टू और सी वी को क्या लिख सकते हैं भैया, क्यू वी, है ना। तो आपको मैंने एक लाइन से लिखवाया था कि पोटेंशियल जो स्टोर होगा वो क्यू का स्क्वायर अपॉन में कितना, टू सी, बराबर में किसके भैया, हाफ ऑफ सी वी का स्क्वायर, बराबर में कितना भैया, तो हाफ ऑफ क्यू वी का स्क्वायर, है ना। तो कितना पोटेंशियल एनर्जी स्टोर होगा भैया, वो चीज आपको यहाँ पर प्रूफ करके दिया था। चाहे कोई भी कैपेसिटर हो जिसके अंदर जो पोटेंशियल एनर्जी स्टोर होता है वो चार्ज का स्क्वायर अपॉन में क्या होता है, टू सी होता है। किसके बराबर भैया, चार्ज का स्क्वायर अपॉन में टू सी के बराबर। और सी क्या है यहाँ पर, कैपेसिटेंस है।
सी क्या है यहाँ पर? उस कैपेसिटर का कैपेसिटेंस की वैल्यू है, चार्ज की आपने कितना चार्ज इसके ऊपर जाके स्टोर किए हुए वो है। ठीक है, ध्यान से देखिएगा, ध्यान से पढ़िए इसको। क्लियर है यहाँ तक? कोई दिक्कत इसमें? जल्दी करो, जल्दी करेंगे। हो गया यहां तक में कोई दिक्कत है किसी को? हो गया भाई, बोलना। चलिए इधर देखेंगे, थोड़ा सा हेडिंग डाल देंगे भैया आप, आ, जिसका नाम है कॉमन पोटेंशियल। हेडिंग डाल दीजिएगा कॉमन पोटेंशियल। देखो हम यहां पर दो टाइप्स के कॉमन पोटेंशियल के बारे में बात करेंगे, ध्यान से समझिएगा भैया। हम यहां पर हेडिंग की बात कर रहे हैं, बहुत छोटा सा टॉपिक है ये कॉमन पोटेंशियल। देख लीजिए ध्यान से भैया, इधर सुन लो भैया, कॉमन पोटेंशियल की बात कर रहा है तो आपको याद होगा जब हम आपके कॉम्बिनेशन के बारे में बात किए थे तो वहां पर कहां पर कॉमन पोटेंशियल होता था? तो जब भैया कैपेसिटर एक दूसरे के साथ कैसे कनेक्ट हो, सीरीज में या पैरेलल में? पैरेलल में। भैया सीरीज में तो पोटेंशियल बढ़ रहा है ना, लेकिन पैरेलल में पोटेंशियल क्या हो रहा है? सेम था, है ना। तो ध्यान से सुनिएगा, देखो कॉमन पोटेंशियल का मतलब यह है, दो कंडीशन है भैया। अगर अरे भैया ये आपका पॉजिटिव प्लेट है मान लेते हैं, और ये निगेटिव प्लेट है, ठीक है, और यहां पर भी एक पॉजिटिव प्लेट है और यहां पर एक निगेटिव प्लेट है। देखिए ध्यान से समझिएगा इस चीज को। देखिए जब दो पैरेलल मतलब दो कैपेसिटर एक दूसरे के पैरेलल में है, और देखिए कनेक्शन कैसा किया गया है। अगर मैं इसको ए पॉइंट दे देता हूं तो देखिए ध्यान से, पॉजिटिव वाला प्लेट्स पॉजिटिव के साथ कनेक्ट किया गया है और निगेटिव वाला प्लेट्स किसके साथ कनेक्ट किया गया भैया? निगेटिव के साथ।
इसको हम क्या मान लेते हैं भैया, बी मान लेते हैं, ठीक है। अब हम इसमें यह भी देख लेते हैं कि इसका कैपेसिटेंस C1 है और इसका कैपेसिटेंस कितना है, C2 है, है ना। फिलहाल अभी मान के चलते हैं, वैसे आपको पता है कि इसका पोटेंशियल V1 ले लेते हैं और इसका पोटेंशियल कितना हो जाएगा भैया, V2 हो जाएगा। वैसे हमें पता है कि ये V1 V2 क्या होगा, आपस में बराबर होगा, मतलब हम बोल सकते हैं कि ये जो V1 जो होगा वो V2 के क्या है, बराबर है, मतलब V के बराबर है। और इसी V को हम क्या बोलते हैं भैया, कॉमन पोटेंशियल बोलते हैं। समझिएगा यहाँ पर ध्यान से भाई साहब। वैसे पोटेंशियल का फॉर्मूला आपने बहुत अच्छे से पढ़े हैं, अभी तुरंत भी मैंने जस्ट आपको निकाल के दिया था, कहाँ गया पोटेंशियल का लिख ही देता हूँ भैया। पोटेंशियल जो कैपेसिटर होता है वो चार्ज अपॉन में भी, तो पोटेंशियल कितना होगा, चार्ज अपॉन में कैपेसिटेंस, यही है ना। तो पोटेंशियल जो है, या हम ऐसा बोल सकते हैं कि कॉमन पोटेंशियल जो होगा, कॉमन पोटेंशियल जो V है वो क्या होगा भैया, तो टोटल चार्ज अपॉन में क्या होगा, टोटल कैपेसिटेंस। क्या मैं बोल, बोल सकता हूं टोटल चार्ज अपॉन में टोटल कैपेसिटेंस। भैया पोटेंशियल का भी फॉर्मूला देखिए ना, देखिए ना, पोटेंशियल क्या होता है, चार्ज अपॉन में कैपेसिटेंस होता है। तो यहां पर तो दो प्लेट, दो प्लेट के लिए बात कर रहे हैं ना, तो इसमें टोटल कितना आएगा, चार्ज कितना होगा वो, और टोटल कैपेसिटेंस कितना होगा, क्योंकि भैया इसके अंदर, इस प्लेट के अंदर चार्ज कितना है, Q1 है, है ना, तो इसके लिए कितना होगा, C1 V1 हो जाएगा। हो सकता है इस पैरेलल प्लेट्स के अंदर चार्ज कितना है, Q2 है, ये कितना हो जाएगा, C2 V2 हो जाएगा। हाँ ये नहीं, यही कंडीशन होगा। तो अगर मैं Q1 की बात कर रहा हूं तो C1 V1 और Q2 की बात कर रहा हूं कितना होगा, C2 V2, ठीक है। अच्छा, इसका भी कैपेसिटेंस कितना है, C है, और इसका भी कैपेसिटेंस कितना है, C2 है, तो टोटल कैपेसिटेंस कितना होगा भैया, बोल भाई, टोटल कैपेसिटेंस। भाई साहब अरे अभी बताया था भैया, दो दिन पहले भी बताया था, दो दिन लगातार बता रहा हूं, दोनों आपस में पैरेलली में कनेक्ट है तो दोनों का कैपेसिटेंस एक साथ ऐड नहीं हो जाता है। तो टोटल कैपेसिटेंस हम इसमें क्या बोल सकते हैं, C1 प्लस में C2 नहीं बोल सकते हैं, बोलना। और टोटल चार्ज कितना हो जाएगा, तो टोटल चार्ज कितना होगा भैया, चार्ज कितना होगा, तो Q1 प्लस में Q2, और Q1 किसके बराबर है, C1 V1 के बराबर है, प्लस में C2 V2 के बराबर है। बस इसकी वैल्यू को यहां पर रख देंगे तो देखिए कैपेसिटेंस, लेकिन ये केस नंबर फर्स्ट है भैया, याद रखिएगा, ये केस नंबर क्या है, फर्स्ट है। केस नंबर फर्स्ट में आपका कॉमन पोटेंशियल जो होगा, देख लो ध्यान से, ये देखो क्या है, टोटल चार्ज है, टोटल चार्ज कितना हो जाएगा, C1 V1 प्लस में C2 V2 divided by Then total capacitance कितना भैया, C one plus C two. तो किसी भी पैरेलल प्लेट का कॉमन पोटेंशियल आपको ये कहलाएगा। अगर आप मान लो तीसरा भी कोई प्लेट होगा, है ना, तो बस ऐड करते जाएंगे C one we one plus में C to we two plus में कितना होगा भैया, C three V three divided by क्या होगा, सी वन प्लस में सी टू प्लस में सी थ्री। समझ में आया ना। और अगर आगे बढ़े तो C four V four plus में क्या होगा, सी फोर। तो इस तरीके से आप क्या निकाल सकते हैं, इसका कॉमन पोटेंशियल कितना होगा वो आप फाइंड आउट कर सकते हैं। समझ गए? अरे समझे या नहीं समझे? चलिए अब देखो, एक तो ये ठीक ठीक था, अब ध्यान से समझेंगे भैया, इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है। केस नंबर टू है, केस नंबर टू में दोनों के डायग्राम से अदर हर चीज में बस सिंपल सा एक छोटा सा प्रॉब्लम यहां पर आता है चार्ज में, कैपेसिटेंस तो दोनों के लिए सेम होगा। अब मैं यहां पर बात करूं, मान लो एक प्लेट ये है और इसका ये पॉजिटिव टर्मिनल है, ध्यान से समझिएगा भैया, और ये निगेटिव टर्मिनल है, ठीक है, और एक दूसरा प्लेट ये है, लेकिन ये प्लेट आपको निगेटिव दिया हुआ है और ये पॉजिटिव है, देख रहे हैं उल्टा है, है ना उल्टा, देखना भैया, ये पॉजिटिव दिया और ये क्या है, निगेटिव दिया हुआ। अब यहां पर पॉजिटिव से निगेटिव का कनेक्शन है ए, और निगेटिव से पॉजिटिव का कनेक्शन कितना है, बी है। दोनों में डिफरेंस समझ में आ गया क्या है भैया। यहां पर ये जो दो प्लेट्स जो ए से जो जुड़ा हुआ है वो दोनों क्या है, पॉजिटिव है, और दोनों ये निगेटिव है, लेकिन ये पॉजिटिव से निगेटिव और निगेटिव से पॉजिटिव जुड़ा हुआ, और दोनों का कैपेसिटेंस वगैरह सेम है भैया। मान लेते इसका कैपेसिटेंस सी वन, इसका सी टू है, और इसमें पोटेंशियल we one है और इसका कितना है, we to है, ठीक है। इसके अंदर चार्ज कितना हो जाएगा, क्यू वन जो होगा वो कितना होगा, सी वन we one होगा, लेकिन इसके अंदर चार्ज की बात करेंगे तो उल्टा हो जाएगा। जो चार्ज हम कैसे निकालते हैं चार्ज भैया, पॉजिटिव से निगेटिव की तरफ जाते हैं, लेकिन यहां पर क्या चल रहा है, निगेटिव से पॉजिटिव की तरफ, तो हमारा चार्ज भी क्या होगा, निगेटिव हो जाएगा, जो माइनस में सी टू we to को बताएगा। क्या बताएगा भैया, माइनस निगेटिव आएगा, जो क्या बताएगा, माइनस में सी टू we to को। तो देखिए ध्यान से भैया, यहां पर आपका एक चीज जो है टोटल चार्ज जो हो जाएगा, इसका टोटल चार्ज जो होगा जो Q के बराबर में, मतलब Q1 plus में Q2 जो होगा वो किसके बराबर भैया, तो C1 V1 minus में कितना हो जाएगा, C2 V2। देख रहे हैं Q2 क्योंकि निगेटिव में है तो प्लस माइनस कितना होगा, माइनस। अच्छा टोटल कैपेसिटेंस के बारे में बात करेंगे, टोटल कैपेसिटेंस, तो कैपेसिटेंस कितना होगा भैया, C1 plus C2 होगा, अरे हाँ ये नहीं है ना। तो देखो कॉमन पोटेंशियल जो होगा, कॉमन पोटेंशियल जो होगा वो कितना कहलाएगा भैया, तो टोटल चार्ज अपॉन में क्या होगा, टोटल कैपेसिटेंस।
टोटल चार्ज अपॉन में टोटल कैपेसिटेंस। तो यहां से आपको कॉमन पोटेंशियल आ जाएगा, कितना आ जाएगा कॉमन पोटेंशियल? देखो टोटल चार्ज कितना है यहां पर, टोटल चार्ज कितना है सी वन वी वन है माइनस में सी टू वी टू, और कैपेसिटेंस कितना है सी वन प्लस में सी टू। तो इसके लिए कॉमन पोटेंशियल आपको ये बस दोनों में देख रहे होंगे, चार्ज के केस में ही थोड़ा सा डिफरेंस है, अलग कुछ भी नहीं है। जल्दी करेंगे इस चीज को फटाफट। हाँ साइन अपोजिट है, मतलब डायरेक्शन निगेटिव, वैसे चार्ज कोई ये नहीं है, स्केलर क्वांटिटी है, है ना।
प्रोटॉन फ्लो कर रहा है।
हाँ प्रोटॉन्स तो पॉजिटिव होगा ना, इलेक्ट्रॉन से फ्लो करेगा ना, उल्टा हो जाएगा ना भैया। देखो ये जो कंडीशन है यहाँ पर जो मैंने आपको बताया था, ये प्रोटॉन्स कैसे हो गए, तो पॉजिटिव होगा ना, माइनस के फॉर्म में तो इलेक्ट्रॉन्स ही होगा ना, क्योंकि निगेटिव से पॉजिटिव की तरफ जाएगा। ये अगर इसके अंदर कुछ रखा होगा, एक चीज बताइए, इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन अपोजिट हो जाएगा ना, है ना, तो उसके वजह से चार्ज भी तो निगेटिव माइनस में आएगा।
इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन तो पॉजिटिव से नेगेटिव होता है, नेगेटिव से पॉजिटिव जाएगा।
तो ये अगर हम ये डायरेक्शन अगर मैं उसको अपोजिट करूंगा तब तो निगेटिव हो जाएगा ना, ये बोल रहा था मैं, निगेटिव से पॉजिटिव के लिए आएगा तो निगेटिव चले जाएगा, ठीक है। चल हम्म जल्दी करो तो।
हो गया भाई, कंप्लीट। दिख रहा है क्या? दिख रहा है ना? हम्म, आप लोग जल्दी करेंगे।